सामराब जी, आज हम बात करने वाले हैं शूमंगर जारा सामनार मूवी के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं मूवी की स्टार कास्ट की लीड रोल में है आईश्वान कुराना, जिते इंडर कुमार और नीना गुपता है, गिराज राओ है और ऐसे काफी सारे सपोर्टिं केरेक्टर हैं इस मूवी में और जैसे हम पहले भी देख चुके हैं ट्रेलर में कि ये मूवी बेस्ट है दो कबल्स के उपर जो कि गे कबल है और उनकी लव स्टोरी में दिखाई गई है सबसे पहले तो जो कॉंटेंट है वो भी काफी यूनीक है, हमने इस तरह का कॉंटेंट पहले कभी नहीं देखा है तो इस चीज को भी देखना अगर आपको पसंद हो या आप देखना चाहते हूं तो आप ये मूवी ज़रूर देखने जाए अब बात कर देए मूवी के स्टोरी की मूवी की शुरुवात होती है दिल्ली से तो जीतु यान्की जीतेदु कुमार है जीतु वाइश्वान-कुरान के साथ दिल्ली में ही रहते हैं बात मुवी में वो दोनों कपल की तरह रहते हैं और स attractions Ch tribe कि उनकी बहन की शादी तेह हो जाती है, उनकी पिता जी पुर्याकराश को बलाते है और गया के अना जरूर हो गा, लेकिन बहन जाना नहीं चाहते हैं कि यूशाथे थे शूशाथे थे कि उनकी घर के रिले शिक्ता बारे में किसी खुटा हुआ कर दो है और एक वार कम से कम ट्राय करना चाहिए उनके मम्य पापा को उनकी रियल्टी बताने के लिए और उनकी बात मानकर वह वहां जाते हैं और क्योंकि ये काफी पुराने टाइम की शादी के बारे में दिखाया गया है तो ट्रेन में ही जब सारा फंक्षन और प्रोग्राम चल रहा होता है तभी आईश्वन खुराना जीतू को किस करते हैं मतलब रोमेंटिक माहौल बन जाता है अकॉर्डिंग टू हिम और उसके बाद वो एक दूसरे को किस करते हैं और जीतो के पापा जो की ऑक जिए गराज राओ है वह उन्हें देख लिते हैं पहले तो उल्टी आती है और फिर उन्हें एकसेप्ट ही नहीं होता कि इनका बेटा की काफी जिसे वो चानते हैं और वोगे कैसे हो सकता है क्योंकि आज तक उनके खांदान में कभी असन नहीं हुआ है तो नहीं धका हजब नहीं होता तो मुवी के स्टोरी इसी तरह इसी चीज़ पे है कि किस तरह हमारा समाज आज के टाइम में भी एक तरफ तो काफी जादे एडवांस हो रहा है और दूसरी तरह इस तरह की चीज़ों का एकसेप्ट नहीं कर रहा है फैमिली किस तरह दो लोगों के बीच चाहिए वो लड़का लड़की हो या लड़का लड़का ही हो किसी तरह का भी रिलेशन हो उसके बीच में आ जाती है और अक्सेप्ट करने में उन्हें बहुत प्रॉब्लम होती है तो यही चीज इस फिल्म में दिखाई गई है लेकिन सबसे बेस बात है इतना सीरिस टॉपिक होने के बावजूद भी इस मूवी को बहुत ही लाइट फिल्म में बनाया गया है आपको यह इतना सीरिस नहीं करेगी इस फिल्म में बहुत जादा कॉमेड़ी भी है और काफी कि आपको तो यह मुझे हैं कि उस इस फिल्म पी पिल्गिए कि जरूर देखे हैं मैं बात करें कि फिल्म को पूरी तरह बनाया किस तरह से होगा तो यह मुझे बहुत अछा लगा मुझे आपको बताते कोई भी बड़ी मैं मानती हूं कि कुछ लोग इस तरह के कॉंसेप्ट को सही नहीं समझते और जो लोग नहीं जाना चाहते हैं वह उनकी अपनी पर्सनल चाहते हैं लेकिन सिर्फ इंटर्टेंडमेंट के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो इस मुवी को जरूर देखें और मेरी वीडियो क लाइक शेयर कमिट सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू